I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ेंगे बहुत ही प्यारी स्टोरी जिसका नाम है A Traveler Who Was A Thief. This is the title of this story. A traveller means एक यात्री, जो ट्रैवलिंग करता है उसको क्या बोलते हैं? ट्रैवलर, यात्री। हु जो वॉज था, क्या था? अ थीफ, एक चोर, एक यात्री जो एक चोर था। ठीक है, देखते हैं कैसी स्टोरी, क्या कुछ आपको सीखने को मिलेगा। एक एक वर्ड का, एक एक लाइन का यहां पर आपको ट्रांसलेशन मिलेगा। वन नाइट, एक रात, एक रात, एक रात की बात है, क्या हुआ? अ ट्रैवलर गगन, अ एक ट्रैवलर मीन्स यात्री, एक यात्री जिसका नाम क्या था? गगन। एक यात्री गगन केम टू धीरज लाल, एक यात्री था जिसका नाम है गगन, केम वो आया, टू धीरज लाल, धीरज लाल के पास आया या धीरज लाल से मिलने आया। ठीक है, एज अ गेस्ट, एक मेहमान बन के, एक मेहमान के रूप में। एज का मतलब क्या होता है? की तरह, के रूप में, अ गेस्ट, एक मेहमान के रूप में आया। कौन आया? गगन। कौन था वो? एक ट्रेवलर था, एक यात्री था। किससे मिलने आया? केम टू धीरज लाल, धीरज लाल के पास आया एक मेहमान के रूप में, एक मेहमान बन के। जैसे मैं बोलूं राहुल मेरे पास आया, कैसे बोलूंगा? राहुल केम टू मी। देखो केम के साथ देखो कम की सेकंड फॉर्म है केम, है ना। देखिए जब कोई स्टोरी आप पढ़ते हैं तो आप देखते हैं वर्ब की सेकंड फॉर्म आपको ज्यादा देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि सारी चीजें पास्ट में चलती रहती है, जो बीत गया उस चीज को आप बता रहे हैं जो पास्ट में हुआ था, इसलिए सारी चीजें पास्ट में चलती स्टोरीज। ओके, यहां पर आपको पास्ट की फॉर्म ज्यादा देखने को मिलती है। ओके, ठीक है। गगन वॉज, गगन था, ये जो ट्रेवलर है गगन, ये किससे मिला आया? धीरज लाल से, एक मेहमान बन के आया। Gagan was, Gagan, Gagan was served. देखो सर्व की second, second form, third form है ये, सर्व्ड, ईडी लगाया ना, ठीक है, second form third form ED लग के बनती। सर्व का मतलब क्या होता है? S E R V E, serve. Serve का मतलब होता है परोसना। जब आप भोजन परोसते हो किसी को, उसको क्या बोलते हैं? सर्व करना। ओके, तो गगन जब मेहमान बन के आया है किसके पास? धीरज लाल के पास। तो गगन वॉज सर्व्ड, गगन को परोसा गया। गगन वॉज सर्व्ड मतलब गगन को परोसा गया। क्या परोसा गया? फूड, भोजन परोसा गया। काय पर? किस चीज पर? ऑन अ गोल्डन प्लेट, एक सोने की प्लेट पर। किस चीज पर? एक सोने की प्लेट पर भोजन परोसा गया। गोल्डन मतलब सोने की प्लेट है ना, सोने की प्लेट पे भोजन परोसा गया, दिया गया गगन को। ठीक है।
हिज ग्रीडी साइट, उसकी लालची निगाहें, किसकी? गगन की, लालच से भरी हुई जो नजरें थी, निगाहें थी, फेल, पड़ गई, पड़ी। फॉल की सेकेंड फॉर्म है फेल, पड़ी। कहां पर पड़ी? ऑन द प्लेट, प्लेट के ऊपर। उस, उसकी जो लालची निगाहें थी किसकी? गगन की, वो किस पर पड़ गई? प्लेट पर पड़ गई। ही, वह वांटेड, ही किसके लिए आया? ही, ही मतलब गगन, है ना। ही वांटेड, वो चाहता था, क्या चाहता था? इट, इसे, वो इसे चाहता था, इसे मतलब इस प्लेट को चाहता था सोने की। डेस्परेटली मतलब किसी भी शर्त पर, जल्दबाजी में, है ना। वो चाहता था बिल्कुल मुझे ये प्लेट मिल जानी चाहिए, है ना। डेस्परेटली का मतलब क्या होता है? पूरे जुनून के साथ, बेसब्री के साथ, है ना, बिल्कुल बेसब्री के साथ वो चाहता था जल्दी से जल्दी मुझे प्लेट मिल जानी चाहिए, है ना। ही वांटेड, वो चाहता था, इट मतलब इसे, डेस्परेटली मतलब बेसब्री से। एट मिडनाइट, मिडनाइट का मतलब क्या होता है? आधी रात। एट मिडनाइट मतलब आधी रात को, आधी रात को। व्हेन, जब, धीरज लाल वॉज फास्ट अस्लीप। देखो धीरज लाल जिसके घर गगन आया था, है ना, हम्म, तो रात को क्या हुआ? देखो गगन की नजर किस पे पड़ गई थी? प्लेट पे पड़ गई थी सोने की। तो एट मिडनाइट, जब आधी रात को, व्हेन जब धीरज लाल, जो धीरज लाल था, है ना, धीरज लाल वॉज था, क्या था? अस्लीप मतलब सोया हुआ। फास्ट का मतलब क्या? फास्ट अस्लीप मतलब क्या हो गया? तेज नींद में, गहरी नींद में सोया हुआ था, है ना। हम्म, व्हेन जब धीरज लाल गहरी नींद में सोया हुआ था, कब? रात को, आधी रात को। तब क्या हुआ? Gagan searched for the plate. Gagan ने क्या किया? सर्च फॉर का मतलब होता है तलाशी लेना, ढूंढना। सर्च फॉर, फॉर की सेकेंड फॉर्म है सर्च्ड फॉर, ईडी लग गया ना। तो गगन ने क्या किया? तलाशी लिया, ढूंढने लगा। वो किस चीज को ढूंढने लगा? द प्लेट, इस प्लेट को। एवरीवेयर, हर जगह, हर जगह सर्च फॉर मतलब सर्च करने लगा, ढूंढने लगा, तलाश करने लगा गगन उस प्लेट को आधी रात को। एंड और एट लास्ट और अंततः, finally, at last means finally, अंततः, आखिरी में, फाउंड इट, फाउंड मतलब प्राप्त कर लिया, पा लिया, मिल गई उसे। इट मतलब ये प्लेट, और आखिरी में उसने वो प्लेट को पा लिया। कहां पर पा लिया? कहां मिली? अंडर मतलब नीचे, किस चीज के नीचे? धीरज लाल्स पिलो, धीरज लाल के तकिया के नीचे, सिरहाने के नीचे पा लिया उसने, प्राप्त कर लिया। ठीक है, ओके, समझ में आई ये कहानी? ओके, आगे देख लेते हैं। आप पॉज करके रिवाइज भी कर सकते हो चीजों को खुद से एक बार, है ना। ही केयरफुली, उसने बड़ी सावधानी पूर्वक, टुक इट आउट, टुक टेक की सेकेंड फॉर्म है टुक, है ना, टुक मतलब ले लिया, इट मतलब इसे, प्लेट को, आउट मतलब बाहर, बाहर ले लिया मतलब बाहर निकाल लिया। ही मतलब उसने, गगन ने केयरफुली बड़ी सावधानी पूर्वक, टुक ले लिया, इट मतलब इसे, इस प्लेट को, आउट मतलब बाहर, बाहर ले लिया मतलब बाहर निकाल लिया।
देन फिर तकिया के नीचे से निकाल लिया, फिर क्या हुआ? देन फिर ही वह साइलेंटली चुपचाप, बिल्कुल चुपचाप स्लिप्ड आउट। स्लिप्ड आउट का मतलब होता है बाहर निकल जाना, चुपचाप। स्लिप आउट मतलब क्या होता है? फिसल जाना, बाहर फिसल जाना या बाहर निकल जाना उस घर से, है ना, ठीक है। कहां से बाहर निकल गया? Slip out of the house, उस घर से। हम्म, देखो, देन ही साइलेंटली, वह चुपचाप चोरी से slipped out of the house, उस घर से बाहर चला गया, निकल गया चुपचाप। एंड और रीच्ड, पहुंच गया, रीच की सेकंड फॉर्म है रीच्ड, और पहुंच गया। कहां पहुंच गया? अ नियर बाय पॉन्ड, एक करीब के तालाब में। नियर बाय का मतलब होता है पास के या करीब के, एक पॉन्ड मतलब तालाब के पास, वो तालाब के तरफ पहुंच गया, है ना, तालाब तक पहुंच गया वो। कौन? गगन, है ना। फिर क्या हुआ? ही वेडेड, W A D E, wade का मतलब क्या होता है? वेड का मतलब होता है पानी में उतरना, है ना। ही वेड की सेकेंड फॉर्म में waded, he waded into it, वो तालाब में उतर गया। ही वेडेड उतर गया, इनटू मतलब में, इट मतलब इस तालाब में, उस तालाब में वो उतर गया। एंड और हिड छुपा दिया, हाइड, देखो हाइड की सेकेंड फॉर्म है, हाइड यानी छुपाना, उसकी सेकेंड फॉर्म क्या होती है? हिड। एंड हिड छुपा दिया द प्लेट, उस प्लेट को कहां छुपा दिया? अंडर, नीचे, किसके नीचे? अंडर अ स्मॉल स्टोन, एक छोटे पत्थर के नीचे छिपा दिया। यहां तक कहानी क्लियर है? ओके। वो रात को, आधी रात को सिराने के नीचे उसने उस प्लेट को निकाल लिया बाहर वहां से केयरफुली, है ना। और क्या किया उसने? देन ही साइलेंटली चुपचाप slip out of the house, घर, घर से बाहर निकल गया चुपचाप। और कहाँ पहुंच गया? करीब के एक तालाब के पास पहुंच गया, तालाब में, है ना। और ही वेडेड इनटू इट, वो उसमें उतर गया तालाब में, है ना। एंड हिड छुपा दिया प्लेट को अंडर अ स्मॉल स्टोन, एक छोटे से पत्थर के नीचे। फिर क्या हुआ? ही वेंट, वो चला गया वापस से, बैक मतलब वापस, वो वापस चला गया टू स्लीप, सोने के लिए। कौन? गगन, ठीक है, जो कि मेहमान बन के आया था, एक यात्री था, एक ट्रेवलर था जो, है ना, ठीक है। तो ही वेंट बैक, वो वापस चला गया, क्यों? टू स्लीप, सोने के लिए। डिसाइडिंग दैट, ये निश्चित करके, डिसाइडिंग का मतलब होता है ये निश्चित करके, ये फैसला करके, दैट की, क्या फैसला किया था उसने कि आई शैल लीव, कि मैं निकल जाऊंगा, मैं चला जाऊंगा, है ना। फ्रॉम मतलब, मतलब से, फ्रॉम मतलब से, हियर मतलब यहां से, आई शैल लीव, मैं चला जाऊंगा यहां से, एट कब, अब टाइम बता रहा है तो एट लगाना पड़ता है ना, जैसे सात बजे निकल जाऊंगा बोलता तो एट सेवन ओ क्लॉक लिख देता, सेवन ओ क्लॉक ऐसा लिख देता। आठ बजे बोलता तो एट ओ क्लॉक लिख देता, लेकिन यहां पर क्या लिखा है एट के बाद, एट द क्रैक The crack of the dawn, the crack of the dawn, क्या मतलब है इसका डाउन का? आई शैल लीव, मैं निकल जाऊंगा, फ्रॉम हियर, यहां से। कब निकल जाऊंगा? The crack of the dawn मतलब एकदम भोर को, मतलब एकदम सुबह सुबह ही निकल जाऊंगा। डाउन का मतलब क्या होता है? वो वाला टाइम होता है जो एकदम सुबह से भी पहले का, अर्ली मॉर्निंग को बोलते हैं डाउन, है ना, हम्म, भोर बोलते हैं हिंदी में उसको। तो मैं कब निकल जाऊंगा? The crack of the dawn, एकदम सुबह सुबह निकल जाऊंगा। ये सोचकर वो वापस ही वेंट बैक, वापस चला जाता है सोने के लिए, है ना। डिसाइडिंग दैट, ये सोच के कि मैं क्या करूंगा, निकल जाऊंगा यहाँ पर एकदम सुबह सुबह यहाँ से निकल जाऊंगा, चला जाऊंगा। तो धीरज लाल वॉकअप, अब धीरज लाल उठा। ही इमीडिएटली नोटिस्ड, और उसने तुरंत ध्यान दिया, है ना। धीरज लाल उठ गया, है ना। ही इमीडिएटली, और उसने तुरंत नोटिस्ड, ध्यान दिया। क्या ध्यान दिया भाई? द मिसिंग प्लेट, जो मिसिंग प्लेट थी, जो मिसिंग प्लेट का मतलब लापता, लापता प्लेट थी जो खो गई थी, जो प्लेट, लापता प्लेट, उस पर तुरंत इसने क्या दिया? ध्यान दिया। किसने? धीरज लाल ने। जैसे ही उठा उसका ध्यान गया, अरे प्लेट गुम गई, उस मिसिंग प्लेट पे ध्यान गया उसका। Suspecting Gagan to be the thief, suspecting का मतलब क्या होता है? संदेह करते हुए, शक करते हुए। गगन पर, किस पर? गगन पर। क्या शक करते हुए? टू बी होने का, द थीफ मतलब चोर होने का, गगन के चोर होने का शक करते हुए, suspecting Gagan to be the thief, Gagan के चोर होने का संदेह करते हुए ही वह कौन? धीरजलाल, वह ही वेंट, वो चला गया, टू हिज रूम, उसके रूम की तरफ चला गया, है ना। यहाँ इन द रूम अगर होता तो रूम के अंदर चला गया हो जाता, लेकिन यहाँ पर टू हिज रूम मतलब उसके रूम की तरफ चला गया। एंड सॉ, और देखा, एंड और सॉ देखा, क्या देखा? हिम, उसे, किसको? गगन को देखा। क्या देखा? चेंजिंग, बदलते हुए, क्या बदलते हुए? द क्लोथ्स, कपड़े, वो कपड़े चेंज कर रहा था अपने, वो कपड़े चेंज करते हुए देखा, ठीक है। क्यों कर रहा था? क्योंकि वो रात को ही क्या हुआ था, देखो यहाँ जो धीरज लाल है उसकी नींद रात को ही खुल जाती है, है ना। और रात को जब ये गगन वापस आता है तो उसके कपड़े पूरे मिट्टी से भर जाते हैं, गंदे हो जाते हैं, इसलिए वो अपने कपड़े चेंज करते रहता है रूम में, है ना। तो धीरज लाल को जब प्लेट का पता चलता है, अरे प्लेट कहाँ चलेगी, तो उसे लगता है गगन ने ही चुराई होगी। तो गगन के रूम में रातों रात वो आता, आके देखता है बाहर से, तो क्या पता चलता है he was changing the clothes, है ना, कि वो क्या कर रहा था, अपने कपड़े बदल रहा था, ठीक है। ही ऑब्जर्व, उसने ध्यान से देखा, है ना। ही उसने, ऑब्जर्व का मतलब होता है ध्यान से देखा या महसूस किया। दैट की, क्या महसूस किया उसने कि गगन्स लेग्स, गगन के जो पैर थे, एंड और क्लोथ्स मतलब उसके जो कपड़े थे, वर थे, कैसे थे? मडी, मतलब कीचड़ से भरे हुए थे, उसको बोलते हैं मडी, है ना।
अप टू तक, कहाँ तक? द वेस्ट, कमर तक। ही ऑब्जर्व, उसने ध्यान से दिया, देखा, नोटिस किया दैट कि गगन के जो पैर थे और जो कपड़े थे, क्लोथ्स थे, वर वो थे, क्या थे? मडी, मतलब मैल से भरे हुए थे, मिट्टी से भरे हुए थे, अप टू द वेस्ट मतलब कमर तक। ओके, तो धीरज लाल अंडर अंडरस्टूड, धीरज लाल समझ गया व्हाट हैड हैपन्ड, कि क्या हुआ था। धीरज लाल समझ गया कि क्या हुआ था, है ना। ही वेंट, वो गया, ही वेंट मतलब वो गया, कहाँ गया? टू द सेम पॉन्ड, वो रातों रात क्या चला गया? टू द सेम पॉन्ड, उसी तालाब की में की तरफ चला गया। एंड और वेडेड, वो तालाब की तरफ चला गया। एंड वेडेड, वेडेड का मतलब उतर गया पानी में, है ना। Until the water reached his waist, कितना उतर गया वो? अनटिल, जब तक कि जो पानी है रीच्ड पहुंच नहीं जाता, हिज वेस्ट उसकी कमर तक, तब तक वो तालाब में उतरता चला गया, है ना, नीचे तक जाता गया। आफ्टर सम एफर्ट्स, और कुछ प्रयास करने के बाद, कुछ मेहनत करने के बाद, कोशिश करने के बाद, है ना, ही फाउंड, उसने पा लिया, हिज प्लेट, अपनी प्लेट, उसे अपनी प्लेट मिल गई, उसने अपनी प्लेट खोज लिया, प्राप्त कर लिया। मीनवाइल, और इस दौरान, इस वक्त जो गगन था ना, वो क्या कर रहा था? गगन हैड ओवर स्लैप्ट, वो तबीयत से सो रहा था, बिल्कुल गहरी नींद में सो रहा था, है ना, देर तक सोता रहा वो गगन, है ना। द मोमेंट, जैसे ही, द मोमेंट का मतलब होता है जिस पल या जिस क्षण, ही वोक अप, है ना, द मोमेंट ही वोक अप, जिस पल या जिस क्षण ही वोक अप, वो उठा। वेकअप की सेकंड फॉर्म है वोक अप, जिस क्षण वो उठा गगन, ही रस्ड, वो तेजी से, रस्ट का मतलब होता है तेजी से कहीं जाना, R U S H rush, उसकी सेकंड फॉर्म है रस्ट, ओके। ही रस्ड, वो तेजी से गया, कहाँ गया? टुवर्ड्स मतलब की तरफ, किसकी तरफ? टुवर्ड्स द पॉन्ड, तालाब की तरफ। देखो समझना, द मोमेंट ही वोक अप, जैसे ही वो उठा, जिस क्षण वो उठा, ही रस्ड, वो तेजी से गया, टुवर्ड्स मतलब की तरफ, किसकी तरफ? द पॉन्ड, तालाब की तरफ। एंड और क्या हुआ फिर? एंड, एंड एक minute guys, and groped around for the plate. And grope, G R O P E, grope, grope का मतलब होता है टटोलना, हाथ से ढूंढने, ढूंढने के लिए हम टटोलते हैं ना हाथ से चीजों को, उसको बोलते हैं ग्रोप, ठीक है। तो वो तालाब की तरफ चला गया, जैसे ही वो उठा वो तेजी से तालाब की तरफ चला गया गगन। एंड ग्रोप्ड, और तलाश करने लगा, टटोलने लगा, अराउंड मतलब आसपास, आसपास अपने वो तालाब में आसपास टटोलने लगा, क्या? फॉर द प्लेट, प्लेट के लिए, मतलब प्लेट को टटोलने लगा, ढूंढने लगा आसपास भाई। फिर क्या हुआ?
एंटिसिपेटिंग, एंटिसिपेटिंग का मतलब होता है क्या? दिस, इस बात की कल्पना करते हुए, पूर्वानुमान लगाते हुए। धीरज लाल, धीरज लाल को पता चल गया था कि उठेगा गगन और सीधे कहाँ जाएगा, तालाब में जाएगा, वहां से अपनी प्लेट निकालेगा और वहां से फरार हो जाएगा, भाग जाएगा। तो इस बात का अनुमान लगाते हुए, एंटिसिपेटिंग दिस मतलब इस चीज का पहले से ही अनुमान लगाते हुए, धीरज लाल टू, धीरज लाल भी रीच्ड मतलब पहुंच गया। कहाँ पहुंच गया? रीच की सेकंड फॉर्म है रीच्ड, पहुंच गया। धीरज लाल कहाँ पहुंच गया? देयर, वहां उस तालाब तक पहुंच गया। एंड और टॉन्टेड, और ताने मारते हुए कहा। टॉन्टेड मतलब ताने मार दिया। क्या ताने मारा उसने, धीरज लाल ने क्या ताने मारा? देखो ये जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो बात लिखी, ये बात ताने मारते हुए धीरज लाल ने कही है। किससे कही है? गगन से। क्या कहा? The pond, the pond is too muddy. ये जो पॉन्ड है, तालाब है, बड़ा ज्यादा कीचड़ वाला है। टू मडी मतलब बड़ा कीचड़ वाला है, है ना। यू मस्ट हैव डिस्कवर्ड, तुम्हें जरूर पता चल गया होगा। यू मस्ट हैव डिस्कवर्ड मतलब तुम्हें पता चल गया होगा। इट मतलब इसका, इस बात का कि ये तालाब कैसा बड़ा कीचड़ वाला है। कब? लास्ट नाइट, कल रात को, है ना। कल रात को तुम्हें इस बात का पता चल गया होगा। अभी जो रात गई है ना, पिछली रात को तुम्हें इस बात का पता चल गया होगा। यू मस्ट हैव डिस्कवर्ड इट, ये बात तुम्हें ये बात पता चल गई होगी। लास्ट नाइट मतलब पिछली रात की। तालाब कैसा है? बहुत कीचड़ वाला है। तभी तो गगन के पूरे पैर, जो कपड़े थे, पैर, वो सब कीचड़ से भर गए थे। हम्म। गगन न्यू, गगन जान गया था, गगन समझ गया था, गगन को पता चल गया था क्या, ही हैड बीन कॉट, कि उसे पकड़ा जा चुका है। रेड हैंडेड मतलब रंगे हाथों। देखो कितनी अच्छी लाइन है, ध्यान से देखना है ना। गगन न्यू, गगन जान गया था, क्या जान गया था? ही हैड बीन कॉट, कि उसे पकड़ा जा चुका है। रेड हैंडेड मतलब रंगे हाथों, उसे रंगे हाथों पकड़ा जा चुका है, ये बात गगन जान गया था। He wriggled out of the pond, वो उस तालाब से रिगल आउट का मतलब होता है, रिगल आउट का मतलब होता है बड़े हड़बड़ी में, है ना, बड़े हड़बड़ी में वहां से बाहर निकलना। ही रिगल्ड आउट, वो बड़े हड़बड़ी में बाहर निकला, कहाँ से? ऑफ द पॉन्ड, तालाब से। ठीक है, उसे पता चला था कि अरे मैं तो पकड़ा जा चुका हूँ रंगे हाथों, तो बिल्कुल हड़बड़ी में तालाब से बाहर निकल गया। कैसी लगी आपको स्टोरी, और एक एक लाइन को आपको खुद भी ट्रांसलेट करना है, ठीक है। Thank you very much my dear student. Video पसंद आई तो लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप और क्या चाहते हैं। Thank you very much.